नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपकी अपनी लाइफ डिजाइनर Jeetuacharya. मिथुन राशि यानी Gemini और September का महीना कैसा रहने वाला है मिथुन राशि Gemini वालों के लिए? बुध की राशि है ये, कितनी बुद्धि इस बार काम करेगी, कहाँ कहाँ कह रही है कि हमारा माइंड संभल जाइएगा। तो September के महीने में कहाँ बचने की जरूरत है और कहाँ संभलने की जरूरत है, कहाँ कंट्रोल करने की जरूरत है और कहाँ अपने जीवन के अंदर खुशियां बढ़ाने की जरूरत है। September का महीना किस तरीके से रहेगा आपके लिए? सबसे पहले तो ग्रहों की भूमिका को समझते हैं, फिर साथ के साथ तीन ग्रह, तीन ऐसे उपायों का एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन हम आपके लिए लेकर के आते हैं। जैसे अंक, अंक के साथ रंग, रंग के साथ अक्षर, ये तीन ऐसी चीजें, ऐसी एनर्जीज आपके पास परोसते हैं हम लोग, जिससे आप अपने महीने को बेहतर बना सकते हैं। कौन सा अंक होगा, कौन सा रंग होगा, कौन सा अक्षर किस तरीके से, क्या चीज से लिख करके साथ में रखें, September के महीने में कुछ खास एनर्जी आपको मिले। महीने के शुरू से ही मंगल आपकी राशि में रहने वाले हैं। आप देखिए मिथुन राशि में मंगल का प्रवेश, तो सबसे पहले मंगल कैसे है? अग्रेसिव है। भले ही राशि के स्वामी आपके बुध हैं, तो बुध तो नहीं बैठे हैं ना वहां पे, मंगल बैठ गए हैं आपके आगे, तो आपके लिए क्रोध का एक सोर्स तैयार कर रहे हैं। आधे शुरू में ही गुस्सा गुस्सा गुस्सा, सारे कहेंगे अभी इनको गुस्सा तो चढ़ता नहीं है, ये क्यों गुस्सा करने लगे हैं। तो Gemini वालों को September के महीने में गुस्सा आ सकता है। ऐसा नहीं कि इनको कभी नहीं आया तो अब नहीं आएगा, September में आएगा इनको। तनाव, मानसिक तनाव इनको हो सकता है और अननेसेसरली की छोटी-छोटी बातों को लेकर के ना कले कलेश करने लग पड़ेंगे ये। तो ज-, अगर कभी गुस्सा नहीं आ रहा तो अब आ रहा है तो क्या करोगे आप? आप लोग शांत रहिएगा, इनको गुस्सा आएगा इस बार मिथुन राशि वालों को लिए। यानी छोटी-छोटी चीजों को लेकर के चिड़चिड़ापन आएगा इनके अंदर। आपकी राशि के स्वामी बुध आपकी राशि से तृतीय में रहने वाले हैं। अब यहां देखिए, हमने कहा था ना जरूरी तो नहीं है ना बुध भी यहाँ बैठ जाएंगे, बुध हैं लेकिन आपकी राशि आपकी राशि में नहीं है, आपकी राशि से तृतीय राशि में, तृतीय भाव में आपकी राशि के स्वामी बुध आपकी राशि से तृतीय भाव में रहने वाले हैं। लेकिन आपके लिए एक चीज अच्छी करेंगे, थोड़ा सा जो एक कहते हैं ना कि पराक्रम को, जब भी हमारी राशि का स्वामी अपने से तृतीय में बैठता है तो हमारे पराक्रम को स्ट्रॉन्ग करता है।
आप धैर्य से काम करने में सफल हो जाएंगे। आएगा गुस्सा, कले क्लेश भी मचाएंगे, तनाव भी होगा, फिर भी आप कोई ना कोई एक अच्छा रास्ता अपने लिए बना ही लेंगे। काम का, माइंड को कंट्रोल करने का, थोड़ा सा रिलैक्स रहने का प्रयास ही कर लेंगे और प्रयास में बहुत कुछ हो जाता है। सिर्फ और सिर्फ जो ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है वो आपको अपने स्वास्थ्य के ध्यान रखने की जरूरत है। आपके ऊपर शनि ग्रह का प्रभाव जो है वो आपके स्वास्थ्य को इंडिकेट थोड़ा सा हिला सकता है, परेशान कर सकता है। हेल्थ जो होती है वो हमारी प्रायोरिटी होती है और हम कई बार उसे नजरअंदाज कर देते हैं, बाकी चीजों में उलझे रहते हैं, स्वास्थ्य की ओर ध्यान ही नहीं देते। तो हम कहेंगे कि इस बार आपको स्वास्थ्य का भी ध्यान रखने की जरूरत है, खास करके September के महीने में। मंगल की सातवीं दृष्टि आपके परिवार के भाव पर रहने वाली है, तो यानी पारिवारिक जो समस्याएं होंगी, जैसे आपने छोटा चिट-चिट चिट-चिट किया और सामने से पलट करके भी जवाब मिला तो माहौल खराब हो गया ना। तो यानी जब ये दृष्टि आपके सेवेंथ हाउस, आपके परिवार के हाउस पर भी पड़ रही है, तो यहाँ थोड़े से जो एक मतभेद जैसी सिचुएशन, एक फ्रिक्शंस जो पड़ती है ना, वो पड़ना शुरू हो जाती है। यानी विचार नहीं मिलते हैं यहाँ पे। आप कुछ कहेंगे वो कहेंगे नहीं जी, वो कुछ कहेंगे आप कहेंगे नहीं जी। तो यानी यहाँ पर थोड़ा सा एक कोशिश तो कीजिए, जब आपकी सिचुएशन आपको मालूम पड़ रही है कि September में महीने में ऐसी सिचुएशन हमारी हो सकती है, तो क्यों ना हम थोड़ा सा संभल करके चलें, रिश्तेदारों के साथ भी थोड़ा सा बैलेंस बना करके रखें। अगर हम प्यार को लेकर के बात करते हैं, प्रेम जीवन की बात करते हैं, तो वहां पर भी थोड़ी सी एक बॉन्ड जो है वो आपका कम हो सकता है। यानी हमें कई बार लगता है कि हम बहुत अच्छा बोलते हैं, तो हो सकता है हमारी वो भाषा सामने वाले को पसंद ना आ रही हो, और ऐसा ही कुछ होगा। आप जो कहेंगे सामने वाले को पसंद नहीं आएंगी आपकी बातें। तो September का महीना ज्यादा उत्तेजित होकर के मत निकालिएगा, थोड़ा सा शांत हो जाइए ना, कि जब सामने वाले को हमारी चीज समझ नहीं आ रही, अच्छी नहीं लग रही, तो बेटर क्या होता है, टिट फॉर टैट, लड़ाई कर लीजिए, झगड़ा कर लीजिए, नहीं जी आप समझिए हमारी बात को, क्यों समझाना इतना, क्योंकि यहाँ से माहौल बिगड़ रहा है। शांत हो जाइए। अगर आप थोड़ा सा शांत रहने का प्रयास करेंगे तो सिचुएशन से संभल सकती है। वक्रीय शनि का प्रभाव जो है आपकी राशि के पंचमेश शुक्र के ऊपर होने वाला है।
तो यहाँ पे दिक्कत क्या होती है कि थोप देते हैं एक दूसरे के ऊपर, तो यहाँ प्यार के मामले में जरा संभल करके चलेगा। लेकिन महीने के जैसे आखिरी दिनों की तरफ हम बढ़ेंगे, यानी ट्वेंटियथ के बाद में जब हम बढ़ेंगे, तो वहां हमें कुछ ग्रह सपोर्ट कर रहे हैं, वहां जाकर के थोड़ी सी सिचुएशंस बेटर हो सकती है। तो अगर पहले पंद्रह बीस दिन आपको थोड़ा शांत रहना पड़ता है तो थोड़ा रह जाइए ना, चीजें मैस नहीं क्रिएट करेंगी, गड़बड़ नहीं होगी, परेशान नहीं होंगे आप, हाथ से चीजें नहीं निकलेंगी, तो थोड़ा संभल करके चलने में ही भलाई होती है। हाँ, फ्रेंड्स आपको सपोर्ट करेंगे, वो भी जैसे ही बीस तारीख के आसपास टाइम आप निकाल लेंगे तो आपके फ्रेंड्स आपको समझने लग पड़ेंगे, नहीं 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 नहीं, एक्चुअली ये इनका कहने का मतलब ऐसा नहीं था, ये ऐसे बोल गए। तो होता है ना कई बार कि हमारा गुस्सा भी सामने वाले को प्यार लगने लगता है। तो यहाँ पे जैसे ही आप September के एंड तक पहुंचेंगे तो आपका गुस्सा आपको सबको प्यार ही लगने लगेगा। तो थोड़ा समय आप ढंग से व्यतीत कर लीजिए, लेकिन उस समय में आपको क्या ज्यादा करना चाहिए, ये तीन चीजें हैं जिसका प्रयोग हम बता रहे हैं, उन प्रयोग को ज्यादा कीजिएगा। शुभ अंक आपका नौ रहेगा, हरे रंग के पेन के साथ आपने शुभ अंक लिखना है नौ, और अपने हाथ की रिंग फिंगर सबसे नीचे वाले पोर्शन पे, ठीक है, एक दो तीन, तो नीचे वाला पोर्शन रहेगा, इस पर लिखिएगा। आपने खुद लिखना है, हरे रंग के पेन के साथ लिखना है, और वन टू थ्री ये तीसरा जो यहाँ पे मैंने ये रिंग डाली है यहाँ पे लिखिएगा, डेली लिखिएगा। नौ अंक आपने हरे रंग के पेन से लिखना शुरू कर देना है। रंग आपने जो इस्तेमाल करना है वो स्लेटी कलर होता है, स्लेटी कलर का इस्तेमाल कीजिएगा। और अक्षर जो है वो र अक्षर लिखना है, और उससे भी आपने एक गोल कागज काटना है, बिल्कुल गोल चंद्रमा जैसा कागज ऐसे काट लीजिएगा। उसके बीचों बीच आपने र अक्षर लिखना है, हर दिन हरे पेन के साथ ही। और इस अक्षर को, कागज को फोल्ड करके अपने वॉलेट में, पर्स में आप डाल लीजिए और रोज ले जाइए अपने साथ। काफी एनर्जी आपकी कंट्रोल हो सकती है, काफी लाभ आपको मिल सकता है, आप बैलेंस हो सकते हैं, संतुलित हो सकते हैं, और संतुलित रहेंगे तो चीजें आप अपनी कंट्रोल कर ही पाएंगे ना। तो September के महीने में थोड़ा सा आपको अटेंटिव रहने की जरूरत है, संभलने की थोड़ा सा जरूरत है, समझने की भी जरूरत है। सो अगली राशि जो होगी वो होगी हमारी कर्क राशि, कैंसर। कर्क राशि वालों का September का महीना कैसा रहेगा उसके लिए आपने थोड़ा सा इंतजार करना है, उस वीडियो का करें इंतजार। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें, पॉजिटिव रहें। पॉजिटिव रहते हैं तो हर समस्या से हम दूर रहते हैं। अगली राशि का करें इंतजार, तब तक के लिए नमस्कार।